So hello and welcome back to the another video, my name is Jimmy और आप देख रहे हैं TOXIC MARVEL YouTube channel. तो यार जैसा कि मैंने बताया था BLACK ADAM की ओरिजिन में कि ये हीरो से ज्यादा एंटी हीरो है, और वो हमने देख भी लिया ट्रेलर में उसकी विलन वाली हरकतें, जैसे कि वो कार में उन बच्चों को डरा रहा था। यार अब मेरे से सब्र नहीं हो रहा तो जल्दी से बात करते हैं इसके बारे में। हाँ तो ट्रेलर शुरू होता है एक सीन से जिसमें BLACK ADAM को कहीं से लाया जा रहा होता है और उस पर एक एक्सपेरिमेंट किया जाता है जिससे वो पांच हजार सालों की नींद से उठ सके। लेकिन इस वाले सीन में जब हमें बताया जाता है तो मुझे रॉक तो बिल्कुल नहीं लगा। मतलब हम सभी जानते हैं रॉक की बॉडी को, आई मीन the rock भाई साहब की बॉडी को, कि वो कैसी दिखती है यार, ऐसा लगता है कोई पहाड़ सामने खड़ा हो। और हाँ ये पूरा सीन देख के मुझे कैप्टन अमेरिका की याद आ गई थी। वो भी काफी कमजोर होता है और उस पर भी एक्सपेरिमेंट किया जाता है और उसे भी बर्फ से निकाला जाता है और उसे भी दुनियादारी के बारे में कुछ पता नहीं होता है, सत्तर साल बाद उठता है। अब इन दोनों में कोई कनेक्शन तो नहीं है, बस मुझे ऐसे ही लगा तो मैंने बता दिया। हाँ तो अगले सीन में हमें दिखता है dr fate, और ये बात तो कंफर्म ही हो चुकी थी कि इस मूवी में जस्टिस सोसाइटी भी दिखेगी और वो सब हमें ट्रेलर में ही दिख गए, जिसमें से सबसे पहला बंदा है dr fate. अब नाम सुनकर ही पता लग रहा है कि इसकी पावर डॉक्टर स्ट्रेंज से सिमिलर होगी और हमने ट्रेलर में भी एक सीन में मिरर डायमेंशन देखा था शायद, अब वो मिरर डायमेंशन है या नहीं वो पता नहीं। हाँ तो दूसरा बंदा है एटम, इसके नाम में ही एटम है तो इसकी पावर और हो भी कर सकती है। हाँ ये बड़ा हो सकता है जो कि हमने ट्रेलर में तो देख ही लिया, और इसकी पावर लगभग एंटमैन से ही सिमिलर है। हाँ तो और अगला है हॉकमैन। अब ये एक नॉर्मल सुपर हीरो है, बस इसके पास पर है और एक सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ बस। और ये जो हमें हवा में उड़ता या फिर उड़ती दिखी ये है साइक्लोन, और इसकी पावर है वेदर चेंज करना, साइक्लोन लाना और जोर जोर से हवाएं चलाना। बस यही है इन सब कैरेक्टर्स की पावर। तो अगले सीन में हमें कुछ भारी भरकम डायलॉग मिलते हैं, जैसे कि हीरो का काम होता है लोगों को बचाना ना कि उन्हें मारना, और रॉक भैया का कैरेक्टर BLACK ADAM बोलता है मैं मारूंगा। तो इसी डायलॉग से पता चल जाता है कि BLACK ADAM शुरुआत में तो एंटी हीरो रहेगा लेकिन लास्ट में एक अच्छा हीरो बन जाएगा। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि ये अच्छा होगा, तो ये प्लेन वाला सीन देख लो।
जाएगा।
ये पायलट BLACK ADAM को इशारा करता है और BLACK ADAM प्लेन तोड़ देता है और तभी पायलट अपनी सीट के साथ प्लेन से उड़ जाता है। अब ऐसा नहीं है कि मैं जो बोलता हूँ वो पत्थर की लकीर है, ये गलत भी हो सकता है और यहाँ तक कि इसका उल्टा भी हो सकता है, वो सब मूवी देखकर ही पता चलेगा। हाँ तो फिर आता है एक डरावना सीन। मतलब सोचो मैं एक कार में बैठा हूँ और मेरी कार के आगे एक बंदा आ जाए और मुझे पता है कि उसकी पावर इतनी है कि वो एक लात में मेरी कार उड़ा देगा, मेरी फटके हाथ में आ जाएगी। और ये लोग अपनी कार के शीशे चढ़ा रहे हैं। और एक सीन में BLACK ADAM भैया कार के बाल टेल रहे थे। अगर मैं अंदर होता तो मेरी सीट अभी तक पीली हो चुकी होती। तो यार अभी मजाक को साइड में रखते और करते हैं सीरियस बात। हाँ तो dc ने BLACK ADAM की पावर बताने के लिए हमारे मुंह पर एक ऐसे सीन फेंक मारा कि जाओ देखो और पता लगा लो इसकी पावर कितनी है। मतलब बंदा बम को हाथ में लेकर उससे खेल रहा है और बम तो फूट गया लेकिन उससे उनको कोई नुकसान नहीं हुआ। तो मुझे तो पता है इसकी पावर कितनी है, अब आप भी पता लगा लो इसकी पावर कितनी है। तो बस आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में।